प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अमेरिकी दौरे के बाद Amazon और Google जैसी कंपनियाँ भारत में अपने निवेश को और बढ़ाने की तैयारी में हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अमेरिकी दौरे पर वॉशिंगटन के रोनाल्ड रीगन सेंटर में भारतीय समुदाय को संबोधित करते हुए दोनों देशों के बीच के व्यापारिक संबंधों का खूब जिक्र किया। उन्होंने कहा कि हम साथ मिलकर न केवल पॉलिसी और एग्रीमेंट बना रहे हैं, बल्कि हम जीवन, सपनों और नियति को आकार दे रहे हैं। pm modi ने अपने इस अमेरिकी दौरे पर दुनिया की बड़ी कंपनियों के सीईओ से मुलाकात की और उन्हें भारत में निवेश के लिए आमंत्रित किया। Google और Amazon ने भारत में अपने निवेश को बढ़ाने का ऐलान किया है। वाशिंगटन के रोनाल्ड रीगन सेंटर में भारतीय प्रवासियों को संबोधित करते हुए pm modi ने कहा कि भारत में लड़ाकू विमान के इंजन बनाने का जनरल इलेक्ट्रिक का निर्णय भारत के रक्षा क्षेत्र में एक मील का पत्थर साबित होगा। दरअसल भारत में जीई एरोस्पेस कंपनी के इंजन मैन्युफैक्चरिंग प्लांट को लगाया जाएगा। इसके बाद फाइटर जेट्स के इंजन भी भारत में ही बनने शुरू हो जाएंगे। इसमें भारत की Hindustan aeronautics limited GE aerospace की मदद करेगी। pm modi ने कहा कि अमेरिका हमारा सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार और निर्यात डेस्टिनेशन है, लेकिन हमारी साझेदारी की वास्तविक क्षमता अभी तक सामने नहीं आई है। भारत में जितना संभव हो उतना निवेश करने का ये सबसे बेहतर समय है। भारत में Google का एआई का रिसर्च सेंटर सौ से ज़्यादा भाषाओं पर काम करेगा। pm modi से मुलाकात के बाद Google के सीईओ sundar pichai ने कहा कि अमेरिका की ऐतिहासिक यात्रा के दौरान pm modi से मिलना सम्मान की बात थी। हमने प्रधानमंत्री के साथ साझा किया कि Google भारत के डिजिटलीकरण फंड में 10 अरब dollar का निवेश कर रहा है। हम गिफ्ट सिटी, गुजरात में अपना वैश्विक फिनटेक ऑपरेशन सेंटर खोलने की घोषणा कर रहे हैं। डिजिटल इंडिया के लिए प्रधानमंत्री का दृष्टिकोण उनके समय से कहीं आगे था। मैं अब इसे एक ब्लूप्रिंट के रूप में देखता हूं जिसे अन्य देश करना चाह रहे हैं। अमेरिकी सेमीकंडक्टर कंपनी माइक्रॉन गुजरात में अपना प्लांट लगाएगी। इसके तहत कंपनी की ओर से 2.7 अरब dollar का निवेश करेगी। मंत्रिमंडल ने एक नए semiconductor testing and packaging unit के लिए माइक्रॉन को भारत में इन्वेस्टमेंट करने की मंजूरी दे दी है।